साथियों नमस्कार, मेरा नाम राहुल है। सुबह के नौ बज रहे हैं करीब और अभी भी कुहासा पूरा किया हुआ है। अब थोड़ा थोड़ा साफ़ हो रहा है, बकरियाँ मेरी बाहर आ गई है। और रात का जो टेम्परेचर होता है वो मैं आठ डिग्री के आसपास रह रहा है अभी, यानी कि बहुत ही ठंड है। उठने का तो मन ही नहीं करता है। तो ऐसे में उठना तो पड़ेगा ही, क्योंकि नहीं उठेंगे तो फिर चलेगा कैसे? बकरियों का देखभाल करना होता है। तो बकरियों को ठंड से बचाना बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। कैसे बकरियों को ठंड से बचा के रखें, तो उसके लिए मैं आप सबों को कुछ घरेलू उपाय बताऊंगा जो आपके घर में ही होते हैं, उसका इस्तेमाल कीजिए जिससे बकरियां आपकी ठंड से बची रहेंगी। सबसे पहले डाइट में जो है ना वो चेंजिंग कीजिए। खाने में प्रचुर मात्रा में दाना आप दें बकरियों को। हरा चारा देते हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन वसा वाला खाना ज़रूर दें, जैसे कि जिससे सरसों का खली होता है उसका इस्तेमाल कीजिए, बड़ा ही अच्छा होता है और उसमें प्रचुर मात्रा में वसा होता है, फैट होता है, नहीं तो फिर बकरियां कमज़ोर हो जाती है, तो वो दे सकते हैं आप। और आपको क्या करना है, लहसुन की जो कली होती है उसे दो तीन कलियां हर बकरी को शाम को खिला देनी है, इससे ठंड से बची रहेगी और लहसुन बहुत ही अच्छा होता है, उससे सर्दी जुकाम खांसी वगैरह भी नहीं होगा। लहसुन दे सकते हैं। सरसों का तेल होता है जो है ना वो बहुत अच्छा होता है, अब उसे दो दो बूंद नाक में दे सकते हैं या फिर बकरी के जो सर होता है ना वहाँ पे आप लगा सकते हैं, उससे भी उसे राहत मिल जाएगी, सर्दी खांसी से बची रहेगी और ठंड नहीं लगेगी। उसके बाद हो गया, आप अजवाइन का इस्तेमाल कर सकते हैं, अजवाइन खिलाइए, अजवाइन हो गया, मंगरेला हो गया, ये सब सारे गर्म तासीर की है और इससे बकरियों को सर्दी नहीं लगती है। अदरक जो होता है उसकी आप छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए, एकदम छोटे छोटे से पीस कर लीजिए, उसे दो तीन पीस खिला दीजिए, डेली डेली खिला दीजिए, इससे सर्दी से लड़ने में मदद मिलेगी और ठंड में बकरियों को नहीं लगेगी। लेकिन ध्यान रखें ज़्यादा इस्तेमाल ना करें, ना तो अदरक का और ना तो लहसुन का, क्योंकि ये गर्म तासीर की होती है और यदि आपकी बकरी प्रेग्नेंट है तो फिर गर्भपात का डर रहता है, इसलिए ज़्यादा इस्तेमाल ना करें, थोड़ी थोड़ी मात्रा में आप करें, दो तीन कलियां ही खिलाएं, तो इससे बकरी सर्दी से लड़ लेगी। यानी ऑलमोस्ट अब तो जनवरी का आज दस तारीख है, दस से दस या ग्यारह तारीख है, मुझे अच्छे से याद नहीं है, शायद ग्यारह है आज। तो इससे थोड़े दिन की ही और बात है, पंद्रह बीस दिन, उसके बाद सर्दियाँ धीरे धीरे कम होने लग जाएगी। लेकिन यही पंद्रह बीस दिन अभी पीक पे है ठंडा एकदम से, आठ डिग्री टेम्परेचर हमारे यहाँ हो रखा है, तो बहुत ही सर्दी होती है। तो इसके लिए आप रूम के अंदर जहाँ बकरी रखते हैं, बाड़ा में रखते हैं, वहाँ पे आग जला सकते हैं, रूम हीटर लगा सकते हैं, किसी भी तरह से रूम को थोड़ा गर्म कीजिए और टेम्परेचर को कम से कम सोलह सत्रह डिग्री पहुँचाइए।
तो फिर बकरी आपको बीमार नहीं पड़ेगी आपकी बकरी। ऐसे आइडियल जो टेम्परेचर होता है बकरियों के लिए वो 20 डिग्री के आसपास होता है। तो यदि आप पंद्रह तक भी रखते हैं, पंद्रह सोलह तो वो सर्वाइव कर लेगी, नहीं तो फिर दिक्कतें होंगी। सर्दी जुकाम खांसी होगा फिर और फिर निमोनिया होने का डर रहता है। तो ये सब घरेलू इस्तेमाल करके आप बकरियों को ठंड से लड़ने में मदद कर सकते हैं और जिससे आपकी बकरियाँ स्वस्थ रहेगी। आप मेरी बकरी को देख लेंगे, एक भी बकरी को देखिए, किसी को भी सर्दी नहीं होगा। एक भी बकरी को आप सर्दी नहीं देख सकते। देखिए ये जमुनापारी क्रॉस ब्रीड में है। देखिए, किसी को भी सर्दी खांसी नहीं होता है, क्योंकि मैं यही घरेलू चीज़ें इस्तेमाल करता हूँ और दवाइयों का कम इस्तेमाल करता हूँ। कम क्या कि ना के बराबर करता हूँ इस्तेमाल दवाइयाँ। मेरा मानना है कि इलाज से बेहतर है परहेज़ करना, यानी कि उन सब चीज़ों पे ध्यान देना जिससे कि बीमारी हो ही ना, ताकि हमको दवाइयों का इस्तेमाल कम करना पड़े। देखिए, सुबह का समय है, धूप निकल रखा है अब, और फिर दिन भर कोई टेंशन नहीं है लोगों को। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक धन्यवाद।